नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? हम एक बार फिर से हाजिर हैं एक लेटेस्ट Teachers Recruitment की अपडेट लेके। आज और अभी अभी ये डिटेल्ड नोटिफिकेशन जारी किया गया है। रेगुलर बेसिस की रिक्रूटमेंट आई हुई है। ऑनलाइन ही आपको इनके लिए आवेदन करना होगा। ऑल ओवर इंडिया लेवल से कोई भी कैंडिडेट इन पदों के लिए अप्लाई कर सकता है। एज लिमिट आपको सामने दिखाई दे रही है। अनरिजर्व्ड कैटेगरी के कैंडिडेट्स के लिए मिनिमम 18, मैक्सिमम 42 साल है। कैटेगरी के अकॉर्डिंग अपर एज लिमिट में आपको छूट भी मिल जाएगी। पे स्केल है सैंतालीस हज़ार छः सौ से एक लाख इक्यावन हज़ार एक सौ। बड़ी ही बढ़िया इसमें आपको सैलरी मिल रही है। सेकेंडरी एजुकेशन डिपार्टमेंट की तरफ से रिक्रूटमेंट आई हुई है। तो ठीक है, इसका डिटेल्ड नोटिफिकेशन देख लेते हैं, कहां से रिक्रूटमेंट आ रही है, कौन-कौन कब से कब तक इन पदों के लिए कहां कैसे जाके आवेदन कर सकता है। तो दोस्तों उस रिक्रूटमेंट की तरफ चलें उससे पहले एक जरूरी अपडेट मान लें या एक बड़ी ही बेकार न्यूज आई है निकल के हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की तरफ से। 2015 में रिक्रूटमेंट निकाली गई थी PGT संस्कृत के 626 पदों के लिए। तो इन पदों के लिए रिटन एग्जाम भी कंडक्ट कराया गया था, उसके बाद इंटरव्यू भी कंडक्ट कराया गया था और उन सभी के बेसिस पे मेरिट लिस्ट प्रिपेयर करके और सिलेक्शन कर लिया गया था कैंडिडेट्स का, मतलब फाइनल रिजल्ट इसका अनाउंस कर दिया गया था। तो कई महीनों से लगातार धरने प्रदर्शन कैंडिडेट्स कर रहे थे पर उन्हें ज्वाइनिंग नहीं दी गई और आखिरकार एक ये छोटा सा नोटिस निकाल के उस रिक्रूटमेंट को कैंसिल कर दिया गया है। ये देखिए, that the 626 post of PGT Sanskrit rest of Haryana cadre of advertisement number चार बटे दो हज़ार पंद्रह कैटेगरी नंबर सोलह आर hereby cancelled. तो दोस्तों इतना लंबा इंतजार कैंडिडेट्स ने किया 2015 के रिक्रूटमेंट और अब 2021 में जाके उसको कैंसिल कर दिया गया, जबकि इसके सारे प्रोसेस कंप्लीट हो चुके थे, रिटन एग्जाम हो चुका था, इंटरव्यू हो चुका था, मेरिट लिस्ट जारी हो चुकी थी कैंडिडेट्स की, सिलेक्शन हो चुका था, सिर्फ ज्वाइनिंग देनी बाकी थी, कैंडिडेट्स को ज्वाइनिंग नहीं दी गई थी और अब इसको कैंसिल कर दिया गया है और इसको कैंसिल करके ये नया नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है आज 11 फरवरी 2021 को, जिनके लिए ऑनलाइन एप्लीकेशन का प्रोसेस 16 फरवरी 2021 से शुरू होगा, जो कि 3 मार्च 2021 तक जारी रहेगा और फीस जमा कराने की अंतिम तिथि है 6 मार्च 2021। अब बाकी की डिटेल्स देख लेते हैं। यहाँ ये लिंक दिया गया है, इस लिंक पे जाके आप अप्लाई कर सकते हैं। 16 फरवरी 2021 से 16 फरवरी को ये लिंक एक्टिवेट हो जाएगा और आपको इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में भी प्रोवाइड करा दिया जाएगा। अब देख लेते हैं बाकी की जानकारियां, कुछ इंपॉर्टेंट नोट्स हैं ये भी देख लेंगे, स्पेशल इंस्ट्रक्शंस हैं, एप्लीकेशन कैसे भरे, तो ये जानकारी जैसे ही ये लिंक एक्टिवेट होगा आपको प्रोवाइड करा दी जाएंगी हमारे इसी यूट्यूब चैनल के माध्यम से, उस समय आप वीडियो देख लीजिएगा। पदों का विवरण देखिए, 534 पोस्ट है PGT Sanskrit rest of Haryana की। क्वालिफिकेशन इनके लिए दी गई है post graduate teacher PGT Sanskrit group B की पोस्ट है। Essential qualification Hindi Sanskrit as one of the subject in matriculation और हायर। उसके बाद certificate of having qualified Haryana teacher eligibility test STET, school teacher eligibility test STET of concerned subject. Tenth या उससे हायर क्वालिफिकेशन में आपने हिंदी या संस्कृत एक विषय के रूप में जरूर से जरूर पढ़ा हो। उसी के साथ साथ आपका एचटेट भी क्लियर होना जरूरी है। एचटेट किसके लिए? PGT संस्कृत के लिए। PGT के लिए भी एचटेट कंडक्ट कराया जाता है, वो आपका क्लियर होना चाहिए अच्छे एकेडमिक रिकॉर्ड के साथ, कम से कम 50% अंक। After taking average of any three examination from 10th, 12th, graduation, post graduation as the case may be. However, the candidates must have at least 50% marks in post graduation except, except PGT computer science, and in case of PGT computer science the candidate must have at least 55% marks in post graduation. तो PGT computer science की तो यहाँ वैकेंसियाँ हैं ही नहीं, PGT संस्कृत की वैकेंसियाँ हैं, तो कम से कम तीन कक्षाओं में आपकी एवरेज 50% होनी चाहिए, पर पोस्ट ग्रेजुएशन में आपके 50% अंक जरूर होने चाहिए। इनके लिए एमए संस्कृत आपने कर रखी हो या आचार्य कर रखी हो, कम से कम 50% अंकों के साथ, और उसी के साथ साथ अगर आपने B.Ed कर रखी है और आपका एचटेट क्लियर है तो आप इन पदों के लिए आवेदन कर सकते हैं। एज लिमिट मिनिमम 18, मैक्सिमम 42 साल है। पे स्केल है 47,600 से 1,51,100। तो ये मेन मेन डिटेल्स हो गई है। ऑफिशियल वेबसाइट पे नोटिफिकेशन जारी कहाँ किया गया वो भी मैं भी आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए Haryana staff selection commission, Haryana कर्मचारी चयन आयोग की ऑफिशियल वेबसाइट H S S C dot G O V dot in. तो यहाँ एडवर्टाइजमेंट के सेक्शन पे ये एडवर्टाइजमेंट जारी किया गया है। तो यहाँ एडवर्टाइजमेंट के सेक्शन पे एक बटे दो हज़ार इक्कीस, दस दो दो हज़ार इक्कीस यहाँ डेट डली हुई है। आप इस पर क्लिक करेंगे तो इस तरह से ये नोटिफिकेशन डाउनलोड हो जाएगा। पब्लिकेशन डेट है 11 फरवरी 2021। अब बाकी की जानकारियां भी देख लेते हैं इस रिक्रूटमेंट से जुड़ी हुई। बाकी मेन मेन आपके साथ शेयर कर दी गई हैं, यही है। जैसे ही लिंक एक्टिवेट होगा आपको इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करा दी जाएगी। Educational qualification, age limit, pay scale आपको बता दिया गया है। कैटेगरी के अकॉर्डिंग वैकेंसियां कितनी है ये देख लीजिए। सब्जेक्ट संस्कृत है, जर्नल की 325 वैकेंसी है, एससी की 119, बीसीए की 59 है, बीसीबी की 31 है, ईडब्ल्यूएस की एक भी नहीं है। टोटल 534 वैकेंसियां ये हो गई है। ईएसएम के लिए 5% हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन है, किसकी कितनी आ जाएंगी ये देख लीजिएगा। 3% हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन ईएसपी के लिए भी है और 4% पीएचसी के लिए भी है। तो ये आप यहाँ से चेक कर सकते हैं। 5% की रिलैक्सेशन है क्वालिफाइंग मार्क्स में एससी कैटेगरी के जो कैंडिडेट्स हैं और जो पीडब्ल्यूडी कैटेगरी के कैंडिडेट्स हैं उनके लिए। Relaxation of age, upper age limit में छूट भी दी जाएगी कैंडिडेट्स को। जहां तक एप्लीकेशन फीस की बात है, जनरल मेल फीमेल के लिए 500, फीमेल जो कि हरियाणा के निवासी हैं उनके लिए 125, एससी बीसी ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट्स जो कि हरियाणा के निवासी हैं, मेल हैं तो 125, फीमेल है तो 75 रुपये एप्लीकेशन फीस। पीडब्ल्यूडीज और एक्स सर्विसमैन जो कि हरियाणा के हैं उनके लिए कोई भी एप्लीकेशन फीस यहाँ नहीं लगेगी। Criteria of selection, examination and syllabus, तो रिटन एग्जाम आपका होगा 90 नंबर का, 10 नंबर आपके होंगे सोशियो इकोनॉमिक क्राइटेरिया और एक्सपीरियंस के, तो इसी के बेसिस पे आपका यहाँ सिलेक्शन किया जाएगा।
और जो 90 नंबर हैं उनमें से जो 75% वेटेज है वो है general awareness, reasoning, math, science, computer science, English, Hindi and concern और रेलिवेंट सब्जेक्ट की 25% वेटेज है history, current affair, literature, geography, civics, environmental, culture etcetera of Haryana की। और जो 10 नंबर हैं सोशियो इकोनॉमिक क्राइटेरिया के, उसमें काफ़ी सारी कंडीशंस आप यहाँ से देख सकते हैं। बाकी एक्सपीरियंस के भी लिए जाएंगे, आधा नंबर आपको मिलेगा प्रत्येक एक साल के एक्सपीरियंस का। एग्जामिनेशन शेड्यूल यहाँ 14 मार्च 2021 डेट दी हुई है, टेंटेटिव डेट है एक, अगर इस डेट को हो जाता है तो अच्छी बात है, बाकी कोई नई अपडेट आएगी वो हम आपको प्रोवाइड करा देंगे इसी यूट्यूब चैनल के माध्यम से। तो ठीक है दोस्तों, मेन मेन सारी जानकारी इस रिक्रूटमेंट से जुड़ी हुई आपको वीडियो के माध्यम से प्रोवाइड करा दी गई है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो आप इसे लाइक और शेयर करें और इसी प्रकार की Teachers Recruitment की लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले पाने के लिए हमारे इस यूट्यूब चैनल को भी जरूर से जरूर सब्सक्राइब कर लें। तो ठीक है, फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार। और यहाँ कुछ आपको इंस्ट्रक्शंस अलग से दी गई हैं, बिल्कुल नीचे likely causes of rejection of application, आपकी एप्लीकेशन को रिजेक्ट भी किया जा सकता है, क्यों, ये नो यहाँ रीजन दिए गए हैं, ये भी आप ध्यान से पढ़ लीजिएगा आवेदन करने से पहले।